अनिल जी, हम देख रहे हैं bjp congress दोनों पूरे जोर शोर से अपने प्रचार में लगी है। जगह जगह जितने भी बड़े लीडर हैं दोनों पार्टियों के सभाएं कर रहे हैं, रैलियां निकाल रहे हैं। लेकिन अब लगता है कि जो Rajasthan का चुनाव है कहीं ना कहीं परवान चढ़ने लगा है। आज Ajmer से एक खबर आई है जहां भाजपा प्रत्याशी की जनसभा के दौरान भाजपा ही आपस में गुत्थम गुत्था हो गए और इनके बीच जमकर लात घूंसे चले। घटना खरवा गांव की है जहां भाजपा उम्मीदवार भागीरथ चौधरी प्रचार करने पहुंचे थे और जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इसी दौरान माइक पर बोलने को लेकर भाजपा नेता नवीन शर्मा और भंवर सिंह पलाड़ा के बीच तीखी बहस हो गई और पलाड़ा समर्थकों ने नवीन शर्मा के साथ मारपीट कर दी। इतना ही नहीं, इस दौरान बीच बचाव करने आए दूसरे लोगों के साथ भी पलाड़ा समर्थकों ने हाथापाई की। घटना के बाद वहां का वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो गया। फिलहाल दोनों पक्षों ने पार्टी आलाकमान से बात करने की बात कही है और शिकायत आलाकमान तक पहुंच भी गई है। अनिल जी, क्या कहेंगे, शुरुआत हो चुकी है प्रदेश में एक चुनावी माहौल की?
नवीन शर्मा एक जमाने में भाजपा के जिलाध्यक्ष थे और Ajmer जिले में गांव-गांव में भाजपा को संगठित करने का श्रेय नवीन शर्मा को जाता है। नवीन शर्मा ने एक बार इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ लिया मसूदा से, बाईस पच्चीस हजार वोट आए होंगे उनके, लेकिन उनको पार्टी से निकाल दिया गया था। पिछले चुनाव में उन्हें पार्टी में वापस लिया गया और पार्टी के अनुशासित कार्यकर्ता के रूप में वो काम कर रहे थे। मोहन सिंह पलाड़ा की पत्नी सुशील कंवर पलाड़ा उसी मसूदा सीट से विधायक थी पिछली बार, इस बार विधायक का चुनाव उन्होंने फिर लड़ा, इस बार वो हार गई, राकेश पारीक congress के जीत गए। तो कोई ना कोई मुझे लगता है ये फैक्टर ऐसा है कि राकेश पारीक की जीत
जी।
इसके पीछे कहीं ना कहीं कोई बहम है पलाड़ा का, क्योंकि कहें ना कहें ब्राह्मण एकजुटता हुई है वहां पर मसूदा में, और नवीन शर्मा भी ब्राह्मण और राकेश पारीक भी ब्राह्मण, तो पलाड़ा के मन में हो सकता है ये बहम भी रहा हो कि नवीन शर्मा ने या उनके समर्थकों को जातीय आधार पर राकेश पारीक का साथ दे दिया हो या दिया भी हो, I don't know.
जी।
लेकिन जब नवीन शर्मा खुद इंडिपेंडेंट खड़े हुए तब भी पूरे ब्राह्मण एकजुट हुए थे, लामबंद हुए थे उनके पक्ष में। तो इसलिए वो आज जो विवाद हुआ खरवा में भागीरथ चौधरी की सभा में, इस विवाद के बाद अगर ये मैसेज वहां का ब्राह्मण समाज रिसीव कर लेता है, इस पिटाई से कोई मैसेज, तो जातीय पोलराइजेशन होने से कोई नहीं रोक सकता इस चुनाव में।
जी।
पहली बात। दूसरी बात, पलाड़ा अपने वर्चस्व को लेकर, क्योंकि उनकी पत्नी वहां एमएलए रही हैं, दोबारा भी उन्होंने चुनाव लड़ा है, पलाड़ा के साथ ताकत भी है, धनबल भी है, बाहुबल भी है, और पलाड़ा राजनीतिज्ञ रूप से नवीन शर्मा से कहीं आगे हैं।
जी।
दिल्ली में पहचान को लेके bjp में vasundhara राजे मुख्यमंत्री थी, उनसे पहचान को लेके, और नवीन शर्मा थोड़ा अनुशासित संघ के कार्यकर्ता की तरह हैं। तो जो कहा सुनी हुई माइक पे बोलने को लेकर, वो कहा सुनी तक सीमित रहती तब तो ठीक था, लेकिन जिस तरह लात घूसे चले हैं, जो वीडियो वीडियो हमने देखा है, जो चैनल पे भी चलाया है, लात घूसे चले, उसकी कोई जरूरत नहीं थी।
जी। जी।
तो मुझे लगता है कि मानसिक रूप से वो तैयार होकर आए थे लोग कि ऐसा कभी मौका पड़े कहीं भी तो नवीन शर्मा को निपटाना है, मुझे ऐसा लगता है।
जी। जी।
अगर ऐसी बात है तो ये बात फिर दूर तक जाएगी और एक दिन ऐसा भी आ सकता है भागीरथ चौधरी को इसके लिए नवीन शर्मा से क्षमा याचना करनी पड़े और वो क्षमा याचना ना करें या दोनों के बीच में आपस में मत के वापस ना हो, पलाड़ा और नवीन शर्मा के गुटों के बीच में, तो इसका खामियाजा भागीरथ चौधरी को इस चुनाव में भुगतना पड़ सकता है और जाति आधार पर पोलराइजेशन की शुरुआत हो सकती है।
जी। जी।
तो इसलिए bjp के लिए खतरे की घंटी है। और पलाड़ा, भंवर सिंह पलाड़ा जो उस इलाके में रचे बसे हैं काफ़ी हद तक, उनको भी इस बात का आखिर अगले पूरे चुनाव अभियान के दौरान जवाब देते रहना पड़ेगा कि आखिर क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ और इसकी क्या रिपरकेशन है।
जी।
तो ये सब बातें अभी विवाद का विषय बनी रहेंगी जब तक दोनों के बीच में समझौता आला कमान नहीं कराया जाता और दोनों वापस एक जाजम पर नहीं बैठ जाते।
जी। अनिल जी, इस पूरे विवाद का congress को कितना फायदा मिल सकता है?
देखिए, अभी विवाद हुआ है, congress इसमें फायदा ढूंढे या ना ढूंढे वो congress का विषय है, लेकिन अगर दोनों में से कोई भी एक पक्ष नाराज होकर बैठ गया या उसने भागीरथ चौधरी के सामने ये शर्त रख दी कि सामने वाले में से मेरे में से एक को चुनो तुम्हारे साथ चलने के लिए, तो वो भाजपा का नुकसान होगा।
जी।
भाजपा का नुकसान congress का फायदा है, ठीक है। और दूसरा, अगर इसको ब्राह्मण समाज ने इस तरह रिसीव कर लिया कि हमारे एक नेता की पिटाई हो गई मंच पर, चौधरी के मंच पर, भागीरथ चौधरी के मंच पर, bjp के मंच पर, तो उसको फिर उस पूरे समाज से पूरे Ajmer जिले में bjp को एक तरह से इसको क्षमायाचना करते हुए उनको पेसिफाई करना पड़ेगा, जातीय पोलराइजेशन को रोकने की कोशिश करनी पड़ेगी।
जी।
अदरवाइज ये पोलराइजेशन हो गया इस मार पिटाई के बाद तो bjp को ज़्यादा बड़ा नुकसान हो सकता है।
जी।